नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। एक न्यूज जो कल से जो बीएड और बीएसटीसी धारी है, जिनके REET पात्रता क्वालिफाई है या जिनके REET पात्रता क्वालिफाई नहीं है, उन सभी के दिमाग को चिंतित अवस्था में लेकर जा रही है, क्योंकि जिनके क्वालिफाई थी वो सभी REET मेंस की तैयारी में लगे हुए थे और जो नए अभ्यर्थी थे जिनके REET क्वालिफाई नहीं थी वो REET पात्रता की तैयारी कर रहे थे। लेकिन कल से एक न्यूज है, आज सुबह कुछ पेपरों में भी इसको लेकर शिक्षा मंत्री का जो बयान आया उसके बाद कि तीन साल की reet validity, यानी कि क्या अब तीन साल की reet validity रहेगी या नहीं रहेगी, एनसीटी की गाइडलाइन क्या कहती है, उसी के आधार पर यहां पर ये वीडियो रहेगा जिसमें बेसिक मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा। 2022 के बाद REET की क्या वैलिडिटी है और क्या ये बदलाव संभव है या सिर्फ एक औपचारिक भाषण के अंदर की गई बयानबाजी है। तो सभी साथियों का हार्दिक स्वागत करता हूं। थोड़ा सा दो मिनट लगाकर सुने और साथ में कि REET पात्रता और मुख्य परीक्षा है उसका आयोजन कब तक होगा, कितने पदों पर नई भर्ती है जिसकी घोषणा है वो हो सकती है, इस पर भी लेकर हम चर्चा है वो करने वाले हैं दोस्तों। चलिए सबसे पहले मैं छोटी सी जानकारी आपको देना चाहूंगा जो आज की मुख्य खबर बनी या आज की मुख्य खबर जो हमारे सामने आई उसको लेकर दोस्तों। आज की जो मुख्य खबर थी वो इस प्रकार थी कि दोस्तों कि जो REET पात्रता एग्जाम है वो अब उसकी वैलिडिटी है वो घटा दी जाएगी। अब उसकी वैलिडिटी है जो वैलिडिटी है उसको तीन साल कर दिया जाएगा। पहले जो वैलिडिटी थी वो आजीवन रखी गई थी इसके अंदर, लेकिन अब नई न्यूज आ रही है उसके अंदर। तो सबसे पहले मैं आज की न्यूज देखिए, आज की जो न्यूज है उस पर आधारित मैं आपके सामने बात करूंगा। जनवरी 2025 में हो सकती है REET परीक्षा, यह आज के न्यूज की न्यूज़पेपर है और इसके अंदर क्या कहा गया है, थर्ड ग्रेड शिक्षकों की भर्ती के लिए पात्रता परीक्षा REET के आयोजन के लिए सरकार ने तैयारी कर ली है। नवंबर के दूसरे सप्ताह में परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जनवरी 2025 के दूसरे पखवाड़े में परीक्षा का आयोजन है वो करवाया जाएगा होने की संभावना। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने मीडिया से बातचीत में कहा कि अभ्यर्थी जो भर्ती है उसके लिए तैयार रहे। हालांकि इससे पहले विभाग डीपीसी करते हुए रिक्त पदों की समीक्षा भी करेगा ताकि शिक्षकों के कुल खाली पदों के अनुसार विज्ञप्ति जारी की जा सके। दिलावर के अनुसार विभाग अगले महीने REET परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी करेगा। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर की ओर से आयोजित होने वाली इस परीक्षा का सर्टिफिकेट तीन साल तक मान्य होगा। जब से ये न्यूज आई है तो बच्चों ने इसको क्या कर लिया कि सर जो ये न्यूज है क्या ये रियल में सच है या ये सिर्फ और सिर्फ एक बच्चों को भ्रमित करने की न्यूज है, उसको लेकर बात चलने चली। सबसे पहले मैं जो REET 2022 हुई थी उसके अंदर जो हमारी अंक तालिका आई थी या प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट जो भी हम बोलते हैं वो हमारे पास आया था, तो उसके अंदर क्या कहा गया था वो चीज नोट कीजिए। ये देखिए 2022 के REET की है। REET 2022 में ये किसी से मार्कशीट मैंने मंगवाई और जो जानकारी है वो मैंने गुप्त रखी क्योंकि किसी को भी कुछ भी डाउट इसको लेकर हो सकती है, जानकारी मैंने डाउट रखी। लेकिन आपको यहां पर बताना चाहता हूं मैं, तो देखिए यहां पे एक बार यहां पे देखिए, इसमें बिंदु नंबर एक है, इसको आपको थोड़ा ध्यान से देखना है। This eligibility certificate is valid for life time from the date of issuance, यानी कि जिस दिन ये सर्टिफिकेट जारी किया गया उसके बाद उस दिन से इसकी वैधता लाइफ टाइम रहेगी। इसका मतलब क्या है कि REET 2022 अगर आपने दी है और आपने पात्रता वहां पे क्वालिफाई की है तो ये आजीवन आपकी पात्रता है वो रहने वाली है दोस्तों। ये नहीं है कि अब आपको दोबारा पात्रता लेनी होगी। अगर ऐसा करेगी तो नीचे जो एनसीटी की जो गाइडलाइन है, एनसीटी की जो गाइडलाइन है उसमें साफ लिखा गया है कि जो भी शिक्षक भर्तियों के लिए पात्रता एग्जाम होगी उसकी वैधता आजीवन रहने वाली है। उसकी वैधता आजीवन, वैलिडिटी आजीवन रहेगी, उस वैलिडिटी को कम नहीं किया जा सकता। फिर भी किस संदर्भ से अखबार वालों ने या शिक्षा मंत्री ने यह बयान दिया है उसको लेकर स्पष्टीकरण अभी तक कोई जारी नहीं हुआ है। आप बिल्कुल बेफिक्र रहे और लगभग संभावना यह है कि एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार मैं बात करता हूं तो 100 परसेंट नहीं 101 परसेंट आपकी जो बढ़ती है पात्रता उसकी लाइफ टाइम वैलिडिटी रहेगी दोस्तों। इसलिए जिन साथियों की पात्रता परीक्षा पास है वो मेंस की तैयारी करें, जिनकी पात्रता क्वालिफाई नहीं है वो पात्रता की तैयारी में लग जाइए दोस्तों। सीधी सी बात यहां पर हो गई हमारी। इसके अलावा एक और नई अपडेट इसके अंदर की गई है। इस परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं शिक्षा सचिव करसन कुणाल के अनुसार इस बार REET परीक्षा में अभ्यर्थियों को ओएमआर सीट में चार की जगह पांच विकल्प दिए जाएंगे। ऐसे में अभ्यर्थी अगर कोई चार विकल्प नहीं भरता है तो उसे पांचवां विकल्प भरना होगा। ऐसा नहीं करने पर नेगेटिव मार्किंग होगी। किसी अभ्यर्थी ने 10 प्रतिशत से अधिक सवालों के जवाब में पांचों विकल्प में से एक भी नहीं चुना तो भी उसकी परीक्षा है वो निरस्त हो जाएगी। पहली बात कि विकल्प है वो अब आपके पांच आएंगे। विकल्प कितने आएंगे? पांच विकल्प आएंगे। और 10 प्रतिशत क्वेश्चन, अगर आपके एग्जाम में 150 क्वेश्चन आ रहे हैं, 150 क्वेश्चन में से 15 प्लस क्वेश्चनों में अगर आपने सभी रिक्त छोड़ दिए, पांचों पद है या पांचों विकल्प है वो रिक्त छोड़ दिए, तो ऐसी स्थिति के अंदर आपका जो पेपर है वो निरस्त हो जाएगा, आपका वो पेपर मान्य नहीं माना जाएगा दोस्तों। बाकी अगर आप है जैसे 10 क्वेश्चन है और 10 क्वेश्चन के अंदर आपने रिक्त छोड़ा है तो वहां पर आपके नेगेटिव मार्किंग लागू होगी। अगर आप क्वेश्चन में उत्तर नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो हमें तो पूरे के पूरे में ए बी सी डी में इसे देना है, लेकिन कहीं कारण से ऐसा होता है कि हम खाली छोड़कर आ रहे हैं तो उसमें पांचवां विकल्प आपको भरना होगा, वरना नेगेटिव मार्किंग आपके होगी दोस्तों। समझ गए? अब यहां पे एक छोटी सी बात आती है जिसको लेकर मैं और चर्चा कर लेता हूं। देखो, REET का नोटिफिकेशन है, REET पात्रता है, इसकी विज्ञप्ति आपके नवंबर के दूसरे वीक में आने की पूरी प्रबल संभावना है। नवंबर के सेकेंड वीक में आने की प्रबल संभावना यानी पूरी संभावना है। और REET पात्रता की जो परीक्षा है आपके वो जनवरी के अंदर लगभग मान के चलो 18 से 22 जनवरी, 18 से 22 जनवरी 2025 को आयोजित करवाई जाएगी। बेसिक विज्ञप्ति आने के एक महीने तक हमारे फॉर्म भरे जाएंगे, तो सीधी सी बात है कि 15 दिसंबर आ जाएगी और 15 दिसंबर के बाद एक महीना तैयारी का मिलेगा। इसलिए पात्रता वाले, देखो आप पात्रता से वंचित नहीं रहोगे। अगर पात्रता से वंचित रह गए ना तो अगले दो साल आप थर्ड ग्रेड की भर्ती से वंचित हो जाओगे, क्योंकि फिर एक साल बाद में पात्रता होगी, फिर नई भर्ती कब आए थर्ड ग्रेड, तब तक आप वंचित हो। अगर अगली थर्ड ग्रेड भर्ती में आपको बैठना है तो आपको ये पात्रता है वो पास करनी ही होगी दोस्तों। यहां पर जो साथी, एक न्यूज इंपोर्टेंट है, जो साथी बीएड या बीएसटीसी के अंदर फर्स्ट ईयर में है, जो फर्स्ट ईयर में है, अगर आपका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आ जाता है, फर्स्ट ईयर का रिजल्ट कब तक आ जाता है, जब तक आपका एग्जाम होता है REET का, तब तक फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आ जाता है, तो आप क्वालिफाई मानो माने जाओगे। सेकेंड ईयर वाले हैं या फाइनल ईयर वाले हैं वो क्वालिफाई है, वो आराम से REET पात्रता का एग्जाम है वो दे सकते हैं। REET जब मैं मुख्य परीक्षा की तरफ चलता हूं या मेंस की तरफ चलता हूं तो मुख्य परीक्षा के अंदर लगभग तीस हजार से अधिक पद है वो आपको देखने को मिलेंगे। तीस हजार से अधिक पदों पर यह भर्ती है वो आयोजित की जाने की प्रबल पूरी की पूरी संभावना है। अब यहां पर आप सोचोगे कि सर चालीस हजार भी आ सकते हैं, पैंतालीस हजार भी आ सकते हैं, पच्चीस हजार, तो वो चीज अलग है, लेकिन पदों के अकॉर्डिंग, क्योंकि पहले एक बार डीपीसी, डीपीसी के बाद कंप्लीट जानकारी यहां पर दी गई है। देखो कि रिक्त पदों की समीक्षा भी करेगा ताकि शिक्षकों के कुल खाली पदों के अनुसार विज्ञप्ति जारी करें। वर्तमान में तेईस हजार पद है वो रिक्त है और डीपीसी का प्रोसेस होगा महीने दो महीने में, तो उसके बाद फिर खाली पद रहते हैं। तो मेरा अनुमान है कि तीस हजार के आसपास, और जो सूचना आ रही है उसके अनुसार कि तीस हजार पर यह भर्ती है वो आयोजित हो सकती है दोस्तों। तो यहां से आपको यह मैटर समझ में आ गया कि कितने पदों पर मुख्य परीक्षा का नोटिफिकेशन या मुख्य परीक्षा की जो जानकारी है वो जनवरी के आसपास आपको मिलेगी। अभी आप इंतजार मत करो, अभी आप पढ़ाई करो। अगर आप आज पढ़ाई करोगे ना तो जो जनवरी में पढ़ाई करने लगेगा उससे पहले आप एक बार कोर्स कर लोगे, यानी उससे आप दस सीढ़ी ऊपर चले जाओगे। इसलिए तैयारी में लग जाओ। अब तैयारी करने के लिए भी आपने अगर कोचिंग कर रखी है तो मेरा कहने का मतलब आप सेल्फ तैयारी करो, सेल्फ स्टडी करो, बेहतर तैयारी करो, अपने नोट्सों से तैयारी करो। अगर आपने अभी तक कोचिंग नहीं की है या आप दोबारा कि सर मैं एक बार सारा लेना चाहता हूं, कोई डाउट ना रहे, तो आप ऑनलाइन या ऑफलाइन, सबसे बेस्ट मैं बोलता हूं ऑनलाइन, क्योंकि समय पर्याप्त मिलेगा, समय की बचत होगी। टू एक्स की स्पीड में आप वीडियो क्लासेस जब अटेंड करोगे तो दोस्तों, और इसी के लिए हम लेकर आए हैं कंप्लीट जो है REET 2025 कॉम्बो बैच। जो साथी पात्रता वाले हैं वो पात्रता और मुख्य परीक्षा का कॉम्बो बैच है वो Kuchaman Online Classes ऐप के माध्यम से ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट फैकल्टी की भी मैंने फोटो आज साथ लगा दी, जिससे आपको पता चल सके कि कौन सी फैकल्टी। इतना विश्वास दिलाता हूं कि वो फैकल्टी है जो कम से कम 10 से 12 सालों से रेगुलर REET सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के अध्यापन के क्षेत्र में कार्यरत है और लगभग सेवारत भी है, यानी सेवाएं दे रहे हैं दोस्तों गवर्नमेंट में। दूसरी बात यहां पे करता हूं, जो पात्रता की अलग से तैयारी कर रहे हैं तो उनको अलग से भी कोर्स मिल जाएगा। जो साथी है कि सर हमें तो सिर्फ मेंस का ही कोर्स चाहिए, तो मेंस का भी अलग से कोर्स मिल जाएगा। दीपावली का सुनहरा ऑफर है और मेरा यह नहीं है कि जैसे छोटी जो दीपावली है और दीपावली के इस पावन पर्व की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, आपको, आपके परिवार को और समस्त देशवासियों को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों। और आशा करता हूं कि ये दीपावली एक नई ऊर्जा, एक नया संचार आपके जो मन है उसमें पैदा करे, जिससे अगली दीपावली के समय आप एक नई भर्ती में सिलेक्शन लेकर दीपावली मनाए दोस्तों। ये दीपक की जोत एक नई जोत आपके अंदर पैदा करे, जिससे आपका पढ़ाई में उतना ही रुझान अधिक से अधिक बढ़े दोस्तों। जो भी साथी तैयारी कर रहे हैं बेसंकोच, आप देखो नीचे कंटेक्ट नंबर भी दिए हुए हैं, उन पे संपर्क भी कर सकते हैं। बाकी आपको कोई भी डाउट, कुछ भी दिक्कत है तो आप पूछ सकते हो कॉल करके। बाकी इतना बेसंकोच रहे क्योंकि एक परसेंट भी कहीं दिक्कत नहीं आएगी। कंप्लीट मैटर दिसंबर एंड तक उपलब्ध करवाएंगे और वो बेहतर मैटर उपलब्ध करवाएंगे जिसको आप पढ़ोगे और क्वेश्चन आंसर मॉडल पेपर है उनको हल करोगे तो इतना विश्वास दिलाते हैं कि जो भीड़ भाड़ की जिंदगी है उससे बहुत आगे आप निकल जाओगे। दोस्तों सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई इस जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। बाकी अगर आपके मन में अब भी कोई डाउट चल रहा है तो जरूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, जिसको लेकर मैं नेक्स्ट डे आपके सामने नया वीडियो लेकर आ जाऊंगा। सभी साथियों को एक बार फिर से दीपावली के इस पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं, धनतेरस के इस पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं और आशा करता हूं मां लक्ष्मी आप सभी के घर में लक्ष्मी की भरमार करे। जय हिंद, जय भारत।